हेलो गाइस, कैसे हो आप? सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल में। मैं रोहित आप सभी के साथ। और देखिए, सोमवार को बाज़ार कैसा ओपन हो सकता है, सोमवार को कैसे आपको काम करना चाहिए और जिन लोगों ने बाइंग किया है, होल्ड किया है, वो ज़रूर इस वीडियो को देख लीजिए। इंट्राडे में कैसे काम करना चाहिए वो भी इसी वीडियो में हम जानेंगे। अगर आपने अभी तक हमारा Telegram चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो Telegram चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। देखिए, अब मैंने आप सभी के सामने चार्ट ओपन किया है, निफ्टी का चार्ट ओपन किया है और निफ्टी के चार्ट पे देखिए मैं आपको दिखाना चाहूँगा। सबसे पहले देखिए निफ्टी ने जो हाई मारा ना, उसकी बात करते हैं। पंद्रह हज़ार का हाई मारा और हमने आप सभी से पहले बोला था कि बाज़ार कभी भी पंद्रह हज़ार जा सकता है, लेकिन वहाँ से क्या हुआ, वहाँ से देखिए गिरावट आई। क्यों आई? क्योंकि देखिए पंद्रह हज़ार का लेवल सबसे पहले हाई हुआ है, लाइफ टाइम हाई हुआ है। तो वहाँ पे क्या होता है, जब भी हम लाइफ टाइम हाई पे जाते हैं तो वहाँ से प्रॉफिट बुकिंग आती है। ऐसा पहले भी हो चुका है। अगर मैं बात करूँ तो ग्यारह तारीख को लाइफ टाइम हाई हुआ था, उसके बाद गिरावट आई। फिर उसके बाद देखें यहाँ पे आपको चौबीस तारीख को भी ऐसा हुआ था। अभी की मैं बात करूँ तो आज पाँच तारीख है, आज भी ऐसा हुआ। तो जब जब हम ऊपर जाएंगे, ऊपर से हम नीचे आएंगे और फिर नीचे से हम ऊपर जाएंगे। होता क्या है कि बाज़ार आपका एक पैटर्न में काम करता है। आपको कभी भी, आप देख लीजिए, कभी भी आप ऊपर हाई पे जाओगे, लाइफ टाइम हाई पे जाओगे तो वहाँ से आपको गिरावट देखने को मिलेगी या प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिलेगी। सब कभी भी बाज़ार आपको एक सीध में नहीं चलता। अगर आप सोचो कि बाज़ार एक सीध में चले, कभी नहीं होगा। बाज़ार आपका नीचे भी आएगा, ऊपर भी जाएगा, नीचे भी जाएगा, ऊपर भी जाएगा, लेकिन रोल ओवर अगर आप देखोगे तो आपका बाज़ार ऊपर ही जा रहा होता है। अब यहाँ पे देखिए, मैं आपको देखिए दिखाना चाहूँगा इस जगह, एक सेकेंड आप देखिए इस जगह देखिए, यहाँ पे मैं इस चार्ट को छोटा कर देता हूँ, आपको समझ आएगा। इस जगह बाज़ार आप देखिए क्या हो रहा है बाज़ार में, बाज़ार में क्या हो रहा है इस जगह। बाज़ार देखिए नीचे आया ऊपर गया, नीचे आया ऊपर गया, नीचे आया, और ये देखिए रोल ओवर अगर आप देखोगे तो बाज़ार तेज़ है। और आज के दिन देखिए बाज़ार में आपको प्रॉफिट बुकिंग भी देखने को मिली। बोलो हाँ, इस जगह आपका बाज़ार देखिए चौ पंद्रह हज़ार चौदह गया, वहाँ से देखिए प्रॉफिट बुकिंग आई। नीचे की साइड इसने जो लो मारा वो चौदह हज़ार आठ सौ साठ के आसपास का मारा। फिर वहाँ से अगर मैं बात करूँ बीच में जो किसने क्लोजिंग दी वो चौदह हज़ार नौ सौ चालीस पे क्लोजिंग दी। और इसने जो ओपनिंग दी थी वो ओपनिंग की भी अपन बात करेंगे। ओपनिंग देखिए चौदह हज़ार नौ सौ पचास के आसपास की ओपनिंग हुई। तो यहाँ से अगर आप क्लोजिंग देखोगे ना, जो क्लोजिंग है वो क्लोजिंग अपने ओपनिंग से लो पे हुई है, मतलब अगर आप माइनस में इसकी क्लोजिंग देखने सकते हो। अगर मैं बात करूँ इंटरडे की, तो इंटरडे में भी अपन देख लेते हैं इंटरडे में क्या हुआ है। इंटरडे, क्योंकि इंटरडे में देखिए काफ़ी लोग काम करते हैं और इंटरडे चार्ट देखना सभी लोगों को आना चाहिए, ठीक है। अगर चार्ट देखना नहीं आएगा देखिए काम नहीं हो पाएगा। सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ मैं आपको बताऊं, चार्ट हर किसी को देखना आना चाहिए। इंटरडे में देखिए अगर आप मैं बात करूँ, जो इसने हाई मारा जहाँ से गिरावट, ये हाई मारा जहाँ से गिरावट। अब यहाँ पे देखिए पैटर्न आपको क्या दिखाई दे रहा है, गिरावट तेजी, गिरावट तेजी, गिरावट। अब यहाँ पे पैटर्न क्या बनते हुए दिखाई दे रहा है, पैटर्न हमारा तेजी का नहीं है। तेजी का पैटर्न क्या होता है मैं ये आपको समझा देता हूँ। तेजी का पैटर्न ये होता है, तेजी का पैटर्न ये होता है। गिरावट का पैटर्न क्या होता है, गिरावट का पैटर्न ये होता है। अभी कौन सा पैटर्न बनते हुए दिखाई दे रहा है, गिरावट का। देखिए पूरे गिरावट का। अब यहाँ पे देखिए आपको यहाँ पे मैं सपोर्ट भी दिखाना चाहूँगा, जो आपके सपोर्ट बने हैं आज के दिन, सपोर्ट आपके जी है कौन से सपोर्ट है, यहाँ पे मैं आपको लिख देता हूँ। इस जगह जो इम्पोर्टेंट आपका सपोर्ट है वो चौदह हज़ार आठ सौ सेवेंटी फाइव का है। अगर इस सपोर्ट को बाज़ार तोड़ देता है तो नीचे गिरावट आ सकती है। और दूसरा जो हमारा सपोर्ट है वो चौदह हज़ार आठ सौ पचास। इन सपोर्टों पे आपको ध्यान देना है। मान लीजिए बाज़ार में आपको गिरावट देखने को मिली, कुछ भी हो सकता है, ऐसा नहीं है कि गिरावट नहीं आ सकती, कुछ भी हो सकता है। डाउ फीचर आप देखोगे, डाउ फीचर में आपको कमजोरी दिखाई दे रही है। आप बोलोगे कहाँ दिखाई दे रही है, इतनी तेज़ी तो है, कहाँ कमजोरी दिखाई दे रही है। तो देखिए यहाँ पे वॉलिडिटी आपको देखने को मिल सकती है। क्यों देखने को मिल सकती है इसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ। अगर आपने पहले डाउ फीचर देखा होगा, इस जगह आपने पहले जहाँ पे देखा होगा तो यहाँ पे एक परसेंट की तेज़ी थी। कितनी थी, एक परसेंट के आसपास तेज़ी थी। और अभी मैं बात करूँ तो यहाँ पे देखिए पॉइंट थर्टी एट्टी पे है, यहाँ पे देखिए एक परसेंट की तेज़ी थी, यहाँ पे कितना हो गया पचास पॉइंट। तो कुछ भी हो सकता है बाज़ार के अंदर, ये मत सोचिए कि कुछ भी नहीं हो सकता। जब आप सभी लोग ये सोचने लगोगे ना कि मैं मुझे तो सब कुछ आने लगा बाज़ार के अंदर, जब ही आपका लॉस होगा। बोलो हाँ। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे अपन समझ लो सबसे पहले कि आपका स्टॉप लॉस क्या होना है। स्टॉप लॉस होना है चौदह हज़ार आठ सौ पचास का स्टॉप लॉस है। अब जो तेज़ी आएगी बाज़ार के अंदर वो इस लेवल से आएगी। लेवल कौन सा है, पंद्रह हज़ार का। पंद्रह हज़ार के ऊपर बाजार जाएगा जब ही तेज़ी आएगी, चौदह हज़ार आठ सौ पचास के नीचे जाएगा तो मंदी आएगी, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए एक वन आवर्स का चार्ट मैं आपको लगा के दिखा देता हूँ। वन आवर्स के चार्ट पर अगर आप देखोगे तो बाज़ार ने देखिए कितनी कोशिश की ऊपर जाने की, देखिए कितनी कोशिश की लेकिन नहीं जा पाया। नीचे गिरावट की कितनी कोशिश की, नहीं आ पाया। तो कहीं ना कहीं ऊपर का जो रेजिस्टेंस है वो पंद्रह हज़ार का है, नीचे का जो सपोर्ट है वो चौदह हज़ार आठ सौ पचास का सपोर्ट है। रेजिस्टेंस पे बिकवाली कीजिए, सपोर्ट पे ख़रीदारी कीजिए, इतना बाज़ार में आपको देखने को मिलेगा। और यहाँ पे देखिए पूरा आपको बॉक्स बनते हुए दिखाई दे रहा है। अगर आप बॉक्स देखोगे, लेवल देख के काम कीजिए, सब काम होगा। लेवल देख के काम नहीं करोगे कुछ काम नहीं होगा, सिंपल सा है। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं ऑप्शन चेन की। ऑप्शन चेन का डाटा क्या दिखा रहा है इस जगह। ऑप्शन चेन के डाटा में अगर मैं बात करूं, डाटा कम है। क्यों कम है? क्योंकि देखिए यहाँ पे ऑप्शन चेन आपकी अभी करंट की ऑप्शन चेंज है और जो आपकी एक्सपायरी थी वो चार तारीख को एक्सपायरी हो चुकी है। तो ये नई ऑप्शन चेन आपको यहाँ पे मैं दिखा रहा हूँ। ऑप्शन चेन पे अगर मैं आपको बात करूँ तो यहाँ पे देखिए उनतीस उनतीस परसेंट यहाँ पे आपको दिखाई देगा, उनतीस हज़ार के आसपास यहाँ पे आपको ऑप्शन चेन दिखाई दे रहा है। कितने के लेवल पे? पंद्रह हज़ार पे। चेंजिंग कितनी हुई है? पाँच हज़ार आठ सौ की। अगर मैं इसी लेवल पे बात करूँ सपोर्ट पे, तो सपोर्ट पे देखिए यहाँ पे आपको कितना दिखाई दे रहा है, अठारह हज़ार। चेंजिंग कितनी हुई है? सात हज़ार एक सौ पचास के आसपास। वॉल्यूम कितना दिखाई दे रहा है? साढ़े तीन लाख के आसपास का। यहाँ पे वॉल्यूम कितना दिखाई दे रहा है? छः लाख के आसपास का। तो अभी जो तेज़ी का मूवमेंट है वो तेज़ी का मूवमेंट कहाँ पे आएगा? तेज़ी का मूवमेंट आएगा आपका यहाँ पे कितने पे? पंद्रह हज़ार पे। मंदी का मूवमेंट कितने पे आएगा? मंदी का मूवमेंट आपका आएगा एक हज़ार चौदह हज़ार आठ सौ पचास पे। पूरा लेवल है आपके सामने है, पूरा डाटा आपके सामने। एफ आई एच की पोजीशन देखते हैं। एफ आई एच की पोजीशन में अगर आप देखोगे तो ख़रीदारी आपको यहाँ पे दिखाई दे रही है, यहाँ पे ख़रीदारी दिखाई दे रही है। एफ आई एस ने अच्छा माल खरीदा है, एक हज़ार नौ सौ पैंतीस करोड़ के आसपास खरीदा है, जबकि डी आई एस ने आपका सात हज़ार सिक्सटी एट के आसपास बेचा है। उसके पहले भी एफ आई एस ने काफ़ी अच्छा खरीदा है, डी आई एस ने काफ़ी कम बेचा, एफ आई एस ने काफ़ी अच्छा खरीदा है, डी आई एस ने काफ़ी कम बेचा। लेकिन इसी के अंदर अगर आप, आप एफ एन ओ में देखोगे, अगर आप एफ एन ओ में देखोगे तो यहाँ पे आपको क्या दिखाई देगा? इंडेक्स बेचे, इंडेक्स बेचे कितने के बेचे हैं? पंद्रह सौ करोड़ के। यहाँ पे अगर बात करूँ तो इन्होंने फ्यूचर खरीदे हैं। अगर मैं बात कर लूँ स्टॉकों की, स्टॉक में कितनी खरीदारी हुई है? स्टॉकों में पाँच सौ करोड़ के आसपास की हुई है। अगर मैं बात करूँ एफ एन ओ में इनकी पैंतीस करोड़ का बेचा है। तो ये भी आपको एफ आई एस का डाटा देखना काफ़ी ज़रूरी है। डाटा नहीं देखोगे काम नहीं हो पाएगा, सबसे इम्पोर्टेंट डाटा है, ठीक है। अब चलिए अब चलिए लेवल समझ लीजिए, लेवलों पे कैसे आपको ध्यान देना है। लेवलों पे देखिए यहाँ पे मैं आपको लिख देता हूँ पंद्रह हज़ार के ऊपर आप नई खरीदारी कर सकते हो, क्रॉस करता है तो ठीक है, वरना हमको क्या करना है, पंद्रह हज़ार के आसपास बिकवाली करना है अगर मार्केट नीचे आता है तो। हमको नई खरीदारी किस जगह करना है उसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ। हमको नई खरीदारी करना है चौदह हज़ार आठ सौ, चौदह हज़ार आठ सौ पे हमको नई खरीदारी करना है, ठीक है। इस जगह चौदह हज़ार आठ सौ पे हमको नई खरीदारी करना है। क्यों करना है? क्योंकि देखिए यहाँ पे आपका सपोर्ट है, काफ़ी अच्छा सपोर्ट हमको दिखाई दे रहा है। बिकवाली हमको कब करना है? बिकवाली मैं आपको बता देता हूँ चौदह हज़ार 800 अगर क्रॉस करेगा तो, क्रॉस करेगा तो, वरना इस पर हम खरीदारी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे लेवल देखिए, देखिए जी लेवल जो हमारा रेजिस्टेंस होता है वो आने वाला सपोर्ट हो जाता है, और यहाँ पे देखिए जो रेजिस्टेंस है आने वाला सपोर्ट हो जाएगा। बाकी यहाँ पे देखिए एक अच्छा क्रॉस ओवर भी आपको देखने को मिल रहा है तेज़ी के साथ। तो आपका जो बाज़ार पैसे ओपन होगा तेज़ी के साथ ओपन होगा, ठीक है। वहाँ से अगर गिरावट आती है तो इस लेवल तक आ सकती है, इस लेवल को अगर क्रॉस करेगा तो गिरावट और ज़्यादा आएगी, इस लेवल को क्रॉस नहीं करेगा तो इस लेवल पे आप खरीद सकते हो। वीडियो पूरा देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।